नमस्कार किशान भाईयो स्वागत है आप सभी का विश्वाश फार्म की यूटूब चनल पर यहां पर देख सकते हैं हम लोगों ने जंगली वैगन का बीजाई किया था जिस पर ग्राप्टिंग किया जाता है उसके बीजो का जर्मिनेशन हम लोगों ने 24 माई को बीजाई क जितना हम लोगों ने बीज डाला है एक भी बीज बेकार नहीं गया है सारा बीज उगा है और यहां पर जो भी बचे हैं और भी उग रहे हैं चोटे-चोटे यहां देख सकते हैं तो यह जो जर्मिनेशन यह हुआ है यह ट्रीटमेंट किया हुआ भीज है पहले भी मैं एक किया हुआ बीज यहां पर देख सकते हैं यह उगना इस्टार्ट हो गया है यहां पर देख सकते हैं यह यह और आगे यहां पर मिट्टी यहां से फट रही यहां से निकलेगी यहां पर देख सकते हैं यह छोटे-छोटे इसके अंकुर दीख रहे हैं यहां पर निकलने वा तो बारा दिनों के बाद से बीना ठेटमेंट किये हुए बीज उगना स्टाट हो गया है और यह जो जंगली बैगन का बीज है बेज बिल्कुल पके हुए और सलेक्टेट बीज हैं इसमें से बीज नहीं उगेंगे इसकी कोई संभावना नहीं है सारे बीज उगेंगे और जो भी किसान भाई हमसे जंगली बैगन की बीजों का ओर्डर करेंगे उनको हम बीजों के ट्रेटमेंट का पूरा गाड़लाइन करेंगे उनका एक इस्पेशल वीडियो मिलेगा जिसमें किस तरह से जो बीज है यह जो जंगली बैगन की बीज है इसको ट्रेटमेंट किया जाता है उसकी जानकारी उनको दी जाएगी देख सकते हैं बिलकुल ट्रेटमेंट किया हुआ बीज है यहां पर हम मैं आपको दिखा दूँ यहां पर जो है यह ट्रीटमेंट करके रखें यह देखिए इस बीज को जब भी हम मिट्टी में डालेंगे सिर्फ पांच दिनों में यह उगना स्टार्ट हो जाएगा और सबसे कम कीमत में ही हम सभी किसन भायों को यहां बीज उपलब्द करा रहे हैं जंगली बैगन का बीज ग्राफ्टिंग कैसे करना है इस सारी जानकरियां हम लोगों ने चैनल पर पहले ही अप्लोड कर चुका है आप लोग जाकर के देख सकते हैं बैगन की खेती वाले प्लेलिस्ट में जाकर के आप खेती से संबंद सारी जानकर यहां पा सकते हैं और भी किसी प्रकार के आपके मन में प्रश्न होंगे तो कमेंट करिएगा हम आपके सवालों का जवाब जल्दी ही देने की कोशिश करेंगे हमारा वाट्सप नंबर दिया हुआ है इसमें कॉल कर सकते हैं मैसेज कर सकते हैं आप लोगों को आपके समस्याओं का समाधान किया जाएगा और जंगली बैगन के वीजो का और कर सकते हैं बीनर 212 वीजो का और कर सकते हैं जिससे कि आप ग्राप्टिंग करके अच्छा प्रोडक्शन लेकर के अपना आए बढ़ा सकते हैं किसान वाज़ों यहां पे जो समय ज्यादा लगता है 6-7 दिन ज्यादा समय लगेगा इसमें 6-7 दिन का समय कम लगेगा तो यहां पर आप इसको मैं फिर से चार दिन के बाद में एक वीडियो और बताऊंगा जिसमें आप देखेंगे कि स्टेरे में भी सारे नॉन ट्रीटमेंट किये हुए बीज भी ताकि उनको बेनिफिट मिल सके उनके आये में विर्थी हो सकते वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी केसर मभायों का बहुत बहुत धहनेवाद मिलेंगे और भी अच्छी जानकरी के साथ नेक्स्ट वीडियो में धहनेवाद